नमस्कार बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे Class 8 इंग्लिश की हमारी Worksheet नंबर 29 को। ये आपकी फर्स्ट ऑफ नवंबर 2021 की Worksheet रहेगी। आज की इस इजी इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट Worksheet में हम बात करेंगे कंजक्शन की, समझने की कोशिश करेंगे कि ये कंजक्शन क्या होता है और कंजक्शन का यूज कैसे किया जाता है। लेट्स बिगिन, चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस Worksheet की। सबसे पहले हमें समझना है कंजक्शन होता क्या है। A conjunction is a word that joins two और मोर वर्ड्स, फ्रेजेस और द क्लॉजेस। कंजक्शन क्या होता है? एक वर्ड होता है, ठीक। ये दो या दो से ज़्यादा जो वर्ड है या तो उनको जोड़ता है, दो या दो से ज़्यादा जो फ्रेजेस है उनको जोड़ता है, या फिर जो क्लोजेस है उनको जोड़ता है, तो उसको हम बोलते हैं कंजक्शन। एग्जाम्पल से बिल्कुल अच्छे से समझ में आएगा। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया, वर्ड्स का एग्जाम्पल दिया गया, silver and gold, silver and gold, चांदी और सोना हिंदी में कहें तो यहाँ पे जो एंड है और हिंदी में जो और है, ये एंड क्या है यहाँ पर, ये आपका कंजक्शन है। फ्रेजेस देखिए, over the river and through the woods, over the rivers and through the woods, यहाँ पे एंड है, ये क्या है, कंजक्शन का काम कर रहा है। यहाँ क्लोजेस में देखिए, उपवाक्य जो होते हैं उसमें देखिए, Mary planted a flower and she watched it grow, Mary planted a flower and she watched it grow, तो यहाँ पे ये एंड जो है किसका काम कर रहा है, कंजक्शन का काम कर रहा है। तो यहाँ बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि कंजक्शन क्या होता है। कंजक्शन एक वर्ड होता है जो दो या दो से ज़्यादा जो वर्ड हैं, दो या दो से ज़्यादा जो फ्रेजेस हैं, या दो या दो से ज़्यादा जो क्लोजेस है उनको जोड़ता है, ठीक। तो यहाँ पे हम कुछ इंपॉर्टेंट कंजक्शन है उनकी बात करेंगे। सबसे पहले हम एंड की बात करेंगे कि एंड का कहाँ यूज किया जाता है। कि and to join two और मोर सिमिलर आइडियाज है, उनको जब हमें जोड़ना होता है तब हम क्या यूज करेंगे, एंड का यूज करेंगे। जैसे Rani is beautiful and so is Bhavna. अब यहाँ देखिए दो या दो से ज़्यादा सिमिलर आइडियाज है तो इसको हमने किससे जोड़ दिया, एंड से जोड़ दिया। Rani is beautiful so is Bhavna, Rani beautiful है और भावना भी है वैसी, ओके, तो हमने एंड लगा दिया यहाँ पे। ऐसे ही to show one idea comes after another, जब हम एक आइडिया के बाद दूसरे आइडिया को जोड़ रहे हैं तब भी हम यहाँ पर एंड कंजक्शन का यूज करेंगे। जैसे Seema went to the market and bought some grocery, Seema went to the market, अब उसी चीज़ को उसी से कनेक्टेड है कि मार्केट से ही कनेक्टेड है, तो हमने एंड लगा के कर दिया कि एंड बोट सम ग्रोसरी, तो यहाँ पे एंड कंजक्शन को यूज किया। ऐसे देखिए to show that one idea is the result of the another idea, तभी हम जब एक आइडिया दूसरे का रिजल्ट होता है तभी हम एंड कंजक्शन का यूज करेंगे। We saw the stray bull coming and we climbed on the tree, हमने देखा कि एक स्ट्रे बुल आ रहा था, एक आवारा बुल आ रहा था, बैल आ रहा था, तो हमने देखा कि आवारा जो सांड आ रहा था हमने उसको देख करके पेड़ के ऊपर चढ़ गए, एंड क्लिम्ब द ट्री, तो हमने एंड को यूज किया, ओके। तो ये वैसे एंड को लेकर के ज़्यादा आपको कन्फ्यूजन नहीं है कि जब भी हम कंटिन्यूटी में किसी सेंटेंस की बात करते हैं या फिर हम टू कनेक्टेड वर्ड्स को जब ज्वाइन करना होता है, जो रिलेटेड वर्ड्स को, तब हम एंड का यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे कोई इश्यू नहीं होगा। अब हम बात करेंगे बट की। बट का यूज़ कहाँ करते हैं, to join contrasting ideas. But का जब जो कॉन्ट्रेस्टिंग आपस में एक दूसरे के विरोधी आइडियाज है, तब हम बट का यूज करेंगे। एग्जाम्पल देखिए, Sangeeta is not intelligent but she is very honest. यहाँ देखिए इंटेलिजेंट नहीं है लेकिन ऑनेस्ट है। यहाँ पे जो लेकिन है, हिंदी में जो लेकिन यूज करते हैं ना, लेकिन, किंतु, परंतु, तो उसके लिए यहाँ पर इंग्लिश में हम बट का यूज करते हैं। In the same sense as with the exception of, जैसे सेम सेंस में यूज करते हैं जब कहीं पे एक्सेप्शन हो, नो वन कोई नहीं, but I wished Pandey ji on his birthday. अब यहाँ देखिए कि हमने एक्सेप्शन में कि किसी ने नहीं लेकिन मैंने बर्थडे पर पांडे जी को विश किया, तो यह एक्सेप्शन जो यूज किया जा रहा है तब भी हम बट का यूज करेंगे। उसके बाद दिया गया हमारा ईदर और। यहाँ पे इसकी प्रोनाउंसिएशन मैं बता दूं कि इसको अगर हम बात करें यूएस इंग्लिश की तो यूएस इंग्लिश में इसको ईदर बोला जाएगा। ओके, जब हम बात करते हैं यूके इंग्लिश की तो इसको आइदर बोला जाएगा। ठीक, एक ही चीज़ आप ईदर बोलिए या आइदर बोलिए। ईदर और का मतलब होता है या ये या ये, ओके, तब ईदर का बोला जाता है। टू शो चॉइस और पॉसिबिलिटीज, चॉइस कर, चॉइस करना, चॉइस हमें शो करना हो या पॉसिबिलिटीज को हमें शो करना हो, तब हम ईदर और और का यूज करते हैं। जैसे you can have either a cup of tea और अ कप ऑफ कॉफी, कि आप या तो चाय ले सकते हो या कॉफी ले सकते हो, यानी कि या या या, जब ऐसे बोलना होता है तब हम ईदर और और का यूज करते हैं। ठीक, नीदर और नोर का यूज कहाँ यूज करेंगे? टू रिजेक्ट और रिफ्यूज बोथ ऑप्शन, दो, दोनों ऑप्शन है वो ना हो, ना ही ये और ना ही ये, तब हम नीदर और नोर का यूज करेंगे। ये पेयर में आएंगे, हमेशा जोड़े में आएंगे, इधर आएगा तो और आएगा और नीदर आएगा तो नोर आएगा। Neither Sanjay nor Rohit help me in homework, ना ही तो संजय ने ना ही रोहित ने मेरी होमवर्क में हेल्प की। ओके, तो हमने नीदर और नोर को यूज करेंगे। येट, येट होता है यद्यपि, to show a strong contrast, यानी कि एक दूसरे के विपरीत कोई चीज स्ट्रोंगली हमें शो करनी हो तब हम येट का यूज करेंगे। I felt strange yet so wonderful to sky in the summer. क्या I felt strange, मुझे अजीब लग रहा था, yet so wonderful to sky in the summer, लेकिन फिर भी मुझे अच्छा लग रहा था, फिर भी, यानी कि यहाँ पे ओपोजिशन है, स्ट्रेंज भी लग रहा था लेकिन अच्छा भी लग रहा था, तो यहाँ पर हमने येट का यूज किया। उसके बाद सो का यूज करेंगे। सो का यूज करते हैं इसलिए के लिए, हिंदी में यूज करते हैं ना इसलिए। To show the result of the first idea का रिजल्ट है वो शो करने के लिए, जैसे ही वॉज एक्साइटेड, वो एक्साइटेड था, so he danced in the party by late night, इसलिए वो लेट नाइट तक पार्टी में डांस करता रहा, इसलिए वो। Okay, in the sense of in addition to, addition to के लिए भी हम सो का यूज करते हैं। They are watching movie so are we, वो मूवी देख रहे थे इसलिए हम भी देख रहे थे। ओके, इसलिए हम भी देख रहे थे, यानी अगर इसलिए समझ में आ गया ना हिंदी वाला तो आप सो का इजिली यूज कर पाओगे। तो ये थी हमारी आज की Worksheet, उसका कंटेंट। अब इसी पर बेस्ड हमें कुछ इजी टास्क दिए गए हैं, चलिए इनको कंप्लीट करते हैं। पहला जो हमें सेंटेंस दिया गया, क्या करना है हमें पहले देख लीजिए कि complete the following sentences with and, either, or, but, so, neither, nor और येट। इनके साथ हमें क्या करना है, हमें इन सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है। ओके, तो यहाँ पे देखिए, Shilpa went to the store, Shilpa वो स्टोर गई, and dash bought a few dresses, and आ जाएगा, and bought a few dresses, ठीक, क्या यूज करेंगे, एंड को। सेकंड देखिए, it was a small house but it was beautiful, ये छोटा घर था लेकिन सुंदर था, लेकिन उसके लिए क्या यूज करेंगे, बट यूज करेंगे, कॉन्ट्रास्टिंग आइडियाज है यहाँ पर। उसके बाद थर्ड देखिए, Shyam Sundar wanted to be a pilot, Shyam Sundar pilot बनना चाहता था। ओके, अब उसका रिजल्ट क्या हुआ, सो ही स्टडीड हार्ड, इसलिए उसने बहुत मेहनत की, इसलिए तो यहाँ पे हम सो का यूज करेंगे। क्लियर। चलिए फोर्थ को देखते हैं। फोर्थ हमारा सेंटेंस रहेगा, the dog must be hiding, the dog must be hiding dash behind the curtain और अंडर द ट्री। ओके, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, इधर आ जाएगा, इधर बिहाइंड द कर्टन और अंडर द ट्री, कि डॉग है या तो कर्टन के पीछे, पर्दे के पीछे छुपा होगा या पेड़ के पीछे। ओके, तो इधर और और दोनों पेयर में आएंगे ना, दोनों को यूज करेंगे या और या के लिए। फिफ्थ देखिए, we waited for hours and hours, हमने घंटों तक वेट की फिर भी बस नहीं आई। Okay, but the bus didn't came, लेकिन बस नहीं आई। तो हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, यहाँ पे हम बट का यूज करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, आई कुक्ड लंच, मैंने लंच तैयार किया, and my sister tidied the room, और मेरी सिस्टर ने रूम को टाइडी किया। ओके, तो यहाँ पे एंड को हम यूज करेंगे, दोनों को कनेक्ट कर रहे हैं ना, यहाँ पे दो जो अलग-अलग चीज़ें हैं लेकिन एक दूसरे से रिलेटेड है। उसके बाद सेवन्थ को देखिए, सेवन्थ जो आपका सेंटेंस है, it was dash my fault and dash his fault in breaking the chair, nor ना ही, it was nor my fault and neither his fault. Okay, neither my fault, पहले नीदर आएगा उसके बाद नोर आएगा। It was neither my fault nor his fault in breaking the chair. Okay, पहले नीदर यूज करोगे और सेकंड में आप नोर को यूज करोगे। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट देखिए एट्थ को, एट्थ दिया गया you should be dash a doctor और अन इंजीनियर। यहाँ पे देखिए यू शुड बी आइदर और ईदर अ डॉक्टर, या तो आप डॉक्टर बनोगे या फिर इंजीनियर। ओके, आपको या डॉक्टर होना चाहिए या इंजीनियर होना चाहिए, ईदर और और का यूज करेंगे। उसके बाद नाइन्थ को देखिए, it was a pleasant evening, it was a pleasant evening and we went for a walk around the town. So we walk, so क्योंकि अच्छा मौसम था इसलिए हम कहाँ चले गए, घूमने के लिए चले गए, सो आ जाएगा इसलिए के लिए। टेंथ देखिए, it was early dash we were already for bed for after long hike. Okay, it was early कि हालांकि जल्दी था, yet we were already for bed for our long hike, कि हालांकि जल्दी था फिर भी ओके, यहाँ पे देखिए स्ट्रॉन्ग कॉन्ट्रास्ट है तो हम यहाँ पर येट का यूज करेंगे। It was early yet we were all ready for bed for our long hike. तो ये थी हमारी आज की बेहद आसान इजी Worksheet. आई होप सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये Worksheet अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस Worksheet को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।